रसोई में रोज इस्तिमाल होने वाली बहुत सारी खाने की चीजें और मसाले रखे रहते हैं इन चीजों में कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनका ध्यान न रखें तो यह आपकी स्वास्थाया के लिए खत्रा पैदा कर सकती हैं अगली स्लाइड में जाने रसोई में रखी कौन सी चीजें हैं जो आपकी सेहत को नुकसान पहुंचा सकती है आलू आम और पर सबजी का राजा आलू हर रसोई में पाया जाता है लोगों को आलू बहुत पसंद भी होता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि कई बार जो आलू के ऊपर कुछ दिन बाद अंकुर निकलने शुरू हो जाते हैं वो हमारी सेहत पर बहुत बुरा असर डालते हैं अकसर लोग शुद्ध शेहत के चक्क कर में सीधे मधुमक्खी के चट्ते से निकलवाया गया शेहत खरीद लेते हैं लेकिन यह शेग हमारी सेहत के लिए हानिकारक हो सकता है क्योंकि इसमें मौझूद छोटे-छोटे जीव हानिकारक हो सकते हैं इसके सेवन से उल्टी आना, चक कर आना जैसे कई स्वास्त समस्याय हो सकती है। बादाम कहते हैं बादाम खाने से दिमाग तेज होता है। इसके साथ साथ बादाम के और भी कई फायदें बताए जाते हैं। लेकिन अगर कीचन में रखे बादाम पुराने हो गए हैं और इनमें थोड़ा सभी कडवापन आ गया है तो यह आपकी सेहत के लिए हानिकारक साबित हो सकते हैं। दरसल बादाम का सवाद जब कडवा हो जाता है तो इसमें हाइड्रोजन साइनाइड की मातरा बढ़ जाती है जो आपकी सेहत के लिए अच्छी नहीं होती है। फलों के बीज कुछ फलों जैसे सेब, चेरी, प्लम, नाशपाती और आड़ू के बीजों में हाइड्रोजन साइनाइड की मातरा बहुत अधिक होती है जिसे प्रोसी एक एसिट कहा जाता है। भूल कर भी इनके बीज का सेवन न करे और नहीं इने चबाएं। इसके सेवन से सेहत से जुड़ी परिशानिया हो सकती है। जायफल घरों में जायफल का इस्तिमाल मसाले के तौर पर किया जाता है। इसका इस्तिमाल बहुत सी दवाईयों को बनाने के लिए भी किया जाता है। आयूर्वेद में इसका बहुत महत्व है लेकिन इसका जरूरत से ज्यादा सेवन करना हाने कारक हो सकता है। अधिक मात्रा में इसके सेवन सी हार्ट अटैक, नसों में कमजूरी, घबराहर, हाइपो थर्मिया जैसे कई परिशानियों का खत्रा बन सकता है.